हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो आज हम लेकर आए हैं काढ़ा रेसिपी। तो सर्दियों का सीज़न है, हर घर में खांसी जुकाम बुखार लगा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए हमने लिया है लौंग, यहाँ पे काली मिर्च और यहाँ पे लिया है दालचीनी का टुकड़ा, यहाँ पे अदरक एक बड़ा टुकड़ा, यहाँ पे तुलसी पत्ता हमने लिया है और साथ में हमने एक टुकड़ा गुड़ लिया है, दो तेज़पत्ता, यहाँ पे अजवाइन और यहाँ पे एक चुटकी हल्दी। तो चलिए अब इसको हम अदरक और काले मिर्च लौंग को और थोड़ा सा तुलसी पत्ता डाल करके इसको हम कूट लेते हैं, जिसमें हम अदरक कूटते हैं और इनको बिल्कुल बारीक हमें कूट लेना है ताकि जो अदरक का रस है अच्छी तरह से निकल जाए। अब इसको हम निकाल लेते हैं प्लेट में। तो यहाँ पे यहाँ दो तेज़ पत्ता, दो तुलसी पत्ता ही हमने डाल करके कूट रखा था, बाकी हम खड़े ही रख लिए हैं। तो अब चलिए बनाते हैं। तो चढ़ाते हैं गैस पे एक पैन, उसमें हम डालते हैं दो गिलास के करीब पानी। तो यहाँ पे दो कप हम बना रहे हैं। तो सबसे पहले हम डालते हैं तुलसी का पत्ता। तो ये तुलसी का पत्ता जो है बहुत ही फ़ायदेमंद होता है हमारे सर्दी जुकाम में, कोल्ड कफ के लिए। और साथ में तेज़पत्ता डाल देते हैं और बाकी जो हमने कूट करके रखा है दालचीनी, लौंग और मरीच, अदरक को, उसको भी साथ में हम डाल देते हैं। और गैस की फ्लेम को हम हाई कर देते हैं और साथ में इनको बॉयल होने देते हैं। फिर यहाँ पे जब बॉयल होने लगेगा तो इसमें हम जो गुड़ है उसको डाल देते हैं और डाल देते हैं अजवाइन को भी साथ में। और गुड़ और अजवाइन को डालने के बाद यहाँ पे जो हमने एक चुटकी हल्दी ली है उसको भी डाल देते हैं। तो ये सब इन्फेक्शन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, बहुत ही आयुर्वेदिक चीज़ है ये सभी जितने भी चीज़ें हमने इसमें डाली हैं। तो काढ़ा जब भी आप बनाएं तो इन सभी चीज़ों को ज़रूर ऐड करें। इससे आपको क्या होगा कि सर्दी जुकाम और अगर बुखार है तो इन सभी में बहुत जल्दी आपको फ़ायदा मिलेगा, बहुत जल्दी आपको इसका असर दिखने लगेगा। तो सभी चीज़ को डालने के बाद हमें कम से कम इसको 10 मिनट तक हाई फ्लेम पे, हाई टू लो फ्लेम करके पकाना है। अगर आपके पास समय है तो इसको आप गैस की फ्लेम को हाई करने के बाद लो कर दीजिए और 10 मिनट पकने दीजिए। तो यहाँ पे हाई टू हम कर करके पका रहे हैं। तो यहाँ पे बहुत अच्छी तरह से काढ़ा जो है बॉयल होना चाहिए। और जितना हमने पानी डाला था यहाँ पे दो गिलास, तो दो गिलास के बजाय एक गिलास पानी बचना चाहिए, तभी हमारा काढ़ा जो है अच्छी तरह से पका हुआ होगा। तो यहाँ पे देखिए इसको अच्छी तरह से हम बॉयल कर ले रहे हैं। तो काढ़ा जो है बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है सर्दी जुकाम बुखार में। यहाँ पे देखिए हमने थोड़ा सा नमक भी डाल दिया फ्लेवर के लिए, और नमक को आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन नमक से भी बहुत फ़ायदे हैं। तो इसमें हम नमक थोड़ा सा ज़रूर ऐड करते हैं और इसको फिर बॉयल कर लेते हैं अच्छी तरह से। तो बहुत ही अच्छी तरह से काढ़ा जो है पक गया है। तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद करते हैं और इसको चाय की छन्नी की सहायता से इसको हम छान लेते हैं कप में। तो यहाँ पे देखिए बहुत अच्छी तरह से काढ़ा हमारा पक गया है, बिल्कुल भर के एक कप बना था। इसको आप सर्दी जुकाम में पीजिए और तुरंत पाँच मिनट में आराम आपको महसूस हो जाएगा। तो इसको आपको एक कप पूरा नहीं पीना है, इसमें से आप दो बार कर लीजिए, आधा आधा करके दो टाइम पीजिए सुबह और शाम में, बहुत ही फ़ायदा आपको नज़र आएगा।